प्रश्कार दोस्तों आप सभी का सुवागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पर तो जो आज का वीडियो होने वाले वो खास कर उन लोग के लिए खास होने वाला है जिनके पास शार्जी भी राम है और पांसो बाराम भी ग्राफिक कार्ड है और एक मिड रे इस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो भाई देर की इस बात की विजिट करो एंड अपनी गेम को इंस्टाल करो दूसरी बात कि अभी देख आपने हमें इंस्टाग्राम हैं हमेरे ट्रेग्राम चैनल को जो जोईन कर लो भाई तो बीना टाइम वेस्ट किये चली व आप इस गेम को बोल सेकते हैं कि यह बैटल फिल्ट री का पुरा सीक्वेंस जो कि 2011 को रिलीस किया गया था बैटल फिल्ट फॉर को रिलीस किया गया था ऑक्टूबर 2013 को आपकी प्लैटफॉर्म के लिए उपलब दे प्लेस्टेशन 4 एक्स बॉक्स एंड आपकी PC के लिए इस गेम को सबसे अच्छा बात यह लगता है कि पूरा ओपेंड वर्ल्ड गेम आपको पूरा ओपेंड वर्ल्ड व्यूइंग अंगन मिलता है अलग अलग सिटी में आप यहां पर अपना मिशन को कंपलीट करते हो तो बैसिकली इसका जो ग्राफिक्स कॉलिटी बहुत ही अबर इस गेम आपको इंश्टाल करना तो आप मेरे मकास आपके से सिस्टम में बगवार्म मैं आरामसे चल जाताब तह यहां पर बैटल्फिल्ड्ट फोर का है वो minimum system requirement आपको यहां पर बता दना चाहता हूं RAM की बात करते हो minimum 4GB होना चाहिए processor की बात करतो code to do में अराम से चल जाएगा graphic cards की बात करते हम पान्सो पारा भी नीड है and दुस्तो space की बात करते हो आपके पास 15GB का space खाली होना चाहिए आपके PC या laptop पे तो भाई इतना system requirement है इस game को आप smoothly खेल सकते हो and game का पूरा experience ले सकते हो बढ़ते हैं हमारे second game के उपर so guys हमारा जो second game निकल क्या था उसका नाम है Far Cry 3 Far Cry 3 जो है जो है दुस्तों वो एक first version shooting वीडियो गया है जिससे develop and publish किया गये uv shop के द्वारा and उसको release किया गया 29th November 2012 को and दोस्तों यह सभी platform के लिए उपलब दे PlayStation 4, PlayStation 3, Xbox and आपके PC के लिए हमारा main character है उसका नाम Jason रहता है and वो Rook Island जाता अपने French आप vacation मनाने and उसके भाई जो rally रहता है उसको pilot license मिलने खुशी में वो party मनाते रहता है तो होता क्या है दोस्तों कि वो party मनाते मनाते skydiving करता है and skydiving के साथ वो एक island में उतरते जहां VAS नाम का एक बंदा रहता है जो जब यह land करते हैं उस island में तो सब इधर इधर हो जाते हैं दोस्तों and then after VAS Jason के और कुछ उसके friends को पकड़ लेता है and जैसे तैसे VAS के कबजे से छोड़ा के Jason जैसे तैसे वहां से निकलता है and then after यहां पर main story स्टार्ट होता है यहां पर अब Jason VAS के जो भी base रहते हैं अब VAS को माना रहता है तो इस हिसाब से Jason one by one VAS के जीतने भी base रहते हैं उन सभी को खतम करता है और लाशने वास को मार देता है तो basically एक storyline mission game है दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिलता है and यहां पर आपको पुड़ा open world का view देखने को मिल जाता है आपको इस गेम को स्मूदली खेल सकते हो वो यहां पर रिविल कर देना चाहता हूँ RAM की बात करें तो minimum 4GB होना चाहिए Graphic Arts की बात करते हूँ नहीं पांसुबारा में नीड है और दोस्तों प्रोसेसर की बात करें इंटल को टुड़ियो में RAM से चल जाएगा स्पेस की बात करें तो minimum आपके पास 10GB के असपास पेस खाली होना चाहिए पीसी या लापटॉप पर तो अगर आपको इस गेम को भी अगर आपको इस टॉल करना तो कूद भान के मेरे वेबसाइट पर जाए वहासे आपको इस गेम को स्टॉल कर सकते तो वेल काई बढ़त अजय के द्वारा एंड बैसिकली इस गेम में आपको वेल हैकिंग स्किल आपको यहां पर देखने को मिल जाता यह पर आपको मिशन कम्पलीट करना रहता है एंड जो हमारा गेम का मैप हो सिकागो सहर में बेस हैं कि पबलिक जितने भी पबलीक है एक दूस्रे से कनेक्टे तो बेसिकली उस OS का नाम City OS रहता है तो सिकागो शहर के एक private company उसे डवलप कर से सभी चीज़ कंट्रोल होती है कि कौन आदमी कहां पर है और पूरे CCTV क्यामरा पूरे पूरा City इस OS से कंट्रोल होता है और बिसिकली जो company रहती है वो इस जितने भी details रहती है वो दूसरे company को sell out कर देती है मतलब यहाँ पर दिखाया जा रहे है कि भाईया आपका जितना भी details है वो सभी private है बट वो private नहीं है तो यहाँ पर हमारा protagonist रहता है उस Adam Prius रहता है वो highly इसके लिए great hat hacker रहता है कि शहर के किसी भी electronic device को वो hack कर सकता है तो basically अब यहाँ पर जो आपना mission स्टार्ट होता है तो यहाँ पर आपको missions को complete करना रहता है और साती साथ यहाँ पर पूरा open world view मिलता है जो गेम का graphics से उसका क्या कहना मतलब कुड़ता भाल के में नाचूँ ऐसा गेम का graphics से आप वीदर वीदर city को explore कर सकते हो घूम फिर सकते हो मतलब पूरा यार आपको open world city का यहाँ पर पूरा experience देखने को मिलने वाला है जो minimum system requirement है वह में बता दू राम की बात कर तो minimum 4GB होना चाहिए ग्राफिक काड मिनिमुम आपके पास 500 बाना में नीड एंड दुस्तों प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपके बास intel code to do का प्रोसेसर होना चाहिए स्पेस की बात कर 25GB के असपा स्पेस खाली होना चाहिए आपके PC या लैपटॉप इस गेम को भी अगर आपको इंस्टॉल करना तो भाही बोलने का क्या बात है पूत फान के मेरे वेबसाइट पर जाओ एंड वेबसाइट कलिंग आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो जल्दी जा कि इस गेम को स्टॉल कर लो वाल किस बढ़ते हमारे फोर्थ गेम के उपर निकल के आता है उसका नाम है GTA 5 पाया हट GTA 5 के फैन है प्लीज एक लाइक और एक शेर करके जरूर जाना तो यहां पर में GTA 5 के बारे में थटड़ आपको एक्सप्लेइन कर देना चाता हूँ वैसे explain करने का जरुवत नहीं आप मेरे से जाधा जानते हो बट फिर भी मैं थोड़ा explain कर देना चाहता हूँ दोस्तों GD5 एक action adventure open world video game में जिससे double up and publish किया गया है rockstar games के दवारा इस game को release किया गया था दोस्तो 17 September 2013 को and basically इसमें आप single player भी खेल सकते हैं और multiplayer भी खेल सकते हैं यहां पर आपको दोनों options मिल जाते हैं and basically पूड़ा open world game है यहां पर आपको missions complete करने रहते हैं and after mission आप city में इधर विधर भटक फिटर रख सकते हैं सबसेर्शी बात कि इस game का जो graphics है वो कताई OP graphics है मतलब आप इस गेम को लो-end PC में भी खेल सकते हो and अपने high-end PC में भी खेल सकते हो and basically इस game को जो system requirement है वो भी कुछ जादा निया तो basically यह game आपकी सभी platform के लिए अपलब दे आप इसे PlayStation 3 में खेल सकते हो 4 में खेल सकते हो, Xbox में खेल सकते हो in fact अपने PC में भी खेल सकते हो तो well guys इस game को minimum system requirement है वो यहाँ पर में reveal कर देना चाहता हू RAM की बात करें तो 4GB होना चाहिए ग्राफिक काट्स की बात करें तो minimum 512 में नीड है and दोस्तों प्रोसेसर की बात करें इंटे कोट डियो में अराम से चल जाएगा space की बात करें तो भाईया 90GB की आसपा space खाली होना चाहिए इस game को install करने के लिए इस बढ़ते हैं हमारे 5th game की उपर जो मारा 5th game निकल के आता है उसका नाव है Max Pan 3 and अगर आपने Max Pan and Max Pan 2 नहीं खेला है तो भाईया पहले उन game को खेलो तब जाके Max Pan 3 में आओ Max Pan 3 की तो अब कुछ लोग बोलोगे भाई थोड़े ना 4GB वाला game है भाई तो 2GB में चलेगा तो भाईया अगर आप smoothly game को high graphics में खेलना चाहते हो तो Max Pan 3 आपके लिए ही पना है भाईया जी तो यहाँ पर Max Pan 3 आपका एक 3rd person shooting video game में जिसे डवलप किया गया हमारे चाहीते Rockstar studio के द्वारा और इसे published भी किया गया Rockstar game के द्वारा game को release किया गया तो May 15 2012 को and almost यह सभी platform के लिए उपलब दे PlayStation 3, Xbox and आपके Windows के लिए and well कि इस game में आपको करना क्या रहता है यहां पर आप मैं मिशन को complete करना रहता है and यहां open world का यहां पर आपको experience देखने को मिल जाता है मतलब इस game का जो graphics quality वो भी काफी अच्छा यहां पर देखने को मिल जाता है so basically इस game की system requirement की भात कर लें तो guys इस game की minimum system requirement है वो यहां पर में reveal कर देना चाहता हूं RAM की बात करें तो minimum 3GB होना चाहिए graphic cards की बात करें तो यहां पर आपके पास 500 बारें भी graphic card होना चाहिए आपके PCI laptop पे और processor की बात करें इंटल code 2D में game आराम से चल जाएगा space की बात करें तो भाया minimum 30GB के आसपा space खार रखना इस game को install करने के लिए तो अगर आपको इस game को भी अगर आपको install करना है चाहिए part 1, max pen 1, max pen 2, max pen 3 इन तीनों को अगर आपको खेलना है तो कूदफान के superman जैसे मेरे website पर जाओ अपनी game को install कर लो तो वाल गईस बढ़ते हैं हमारे 6th game के उपर Call of Duty Black Ops 2 को आप install करना तो यहां पर मैं Call of Duty Black Ops 2 के बार में थोड़ा पता देना चाहता हूँ Call of Duty Black Ops 2 एक first version shooting वीडियो गया में जिससे developed किया गया TRIH के दवारा और इससे publish किया गया Activision के दवारा और यह आल्मोस्ट सभी platform के लिए उपलब दे यहां पर आपको दो मोड मिलते हैं एक single player एक multiplayer तो इस game में आपको पुड़ा open world view मिलता है आप open world का यहां पर experience का लुफ्ट उठा सकते हो यहां पर minimum system requirement है वो यहां पर मैं reveal कर देना चाहता हूँ RAM की बात करें तो आप इससे 2GB में भी खेल सकते हो बट आप अगर अच्छा experience लेना चाहते है तो 4GB RAM minimum आपकी PCI laptop पे होना चाहिए RAM की बात करें तो मिलें 4GB होना चाहिए Graphic Cuts की बात करें तो minimum 512 minutes है और दो प्रसेसर की बात करें तो Core Studio में यहां आप से चल जाएगा तो एक action adventure video game है जिससे डवलब किया गया है Crystal Dynamic की दवारा और इसे पब्लिश किया गया Square Unix के दवारा तो आपको मिशन को complete करना रहता है मतलब यहां पर आपको पुरा wildlife का पूरा experience देखने को मिलता है mission storyline mission यहां पर आपको देखने को मिलता है यहां पर आपको missions को complete करना रहता है यहां पर सबसे चीबात यह लगती है कि इस game में आप open world view का experience देखने को मिल जाता है साथ-साथ game को release किया गया था March March 2013 को गेम की बात करें तो यह single player भी है and multi player भी है and game almost सभी platform के लिए उपलब्द है PlayStation 3, Xbox, PlayStation 4 and आपके PC के लिए and सबसे चीबात यह दो ग्राफिक कॉलिटी है वो कताई OP ग्राफिक कॉलिटी है game का minimum system requirement है यहां पर में रिविल कर देना चाहता हूँ इस game को खेलने के लिए तो इस game को भी अगर आपको install करना है अपने PCA laptop पर तो कूट फान के मेरे website पर जाओ और अपने game को install कर लो so well guys बढ़ते हैं हमारे 8 game के उपर यह हमारे 8 नमबर वल गेम है उसका नाम है Batman Arkham Origin and दोस्तो Batman Arkham Origin एक action adventure वीडियो गेम है जो की साथी साथ आपको इसमें open world का भी experience देहने को मिल जाता है बैटमें Arkham Origin को develop किया गया था WB Games के द्वारा और इससे publish किया गया है Warner Bros के द्वारा Scenes Game को release किया गया था October 25, 2013 को साथी साथ game mode की बात करते हैं उसमें आपको single player साथी साथ मुल्टि प्लेयर भी मिल जाता है और अल्मोस्त इस सभी platform के लिए आपके उपलब दे आप इसे PlayStation 3 में खेल सेकते हैं Xbox में खेल सेकते हैं साथी साथ अपने PC में खेल सेकते हैं हमारा जो मेन करेक्टर वो Batman खुद रहता है मेन विलन रहता है उसका नाम Black Marks रहता है जो की Gotham City में तभाही माचाने लग जाता है उसे रोकता है साथ यहां पर मिशन कंपलीट करना रहता है आफ्टर मिशन आप City में इधर विदर मढरा सकते हैं उपन वर्ल का experience ले सकते हो सब्सक्राइब काफी कम है मतलब अगर आप अच्छे experience के साथ इसे खेलना चाहते है तो अगर इसे आप 2GB RAM में भी खेल सकते हैं बट इसे आप थुड़ा अच्छा experience smoothly खेलना चाहते हैं तो minimum आपकी पास 4GB RAM होना चाहिए तो यहां पर जो recommended system requirement है वो यहां पर में reveal कर देना चाहता है और RAM की बात कर तो minimum 4GB होना चाहिए प्रोसेसर की बात करें तो Intel Core 2 यह चल जाएगा ग्राफिक कार्स की बात करते हैं पांसो बारा में नीड है स्पेस की बात करें तो minimum 15GB के असपा स्पेस खाली होना चाहिए आपकी PCI Laptop है अगर आपको इस गेम को पर इंस्टॉल करना है अपने PCI Laptop है तो फूद फान के मेरे वेबसाइट पर जाओ आप इस गेम को इस्टॉल कर सकते हो वेल गाइस बढ़ते हैं नाइंथ गेम निकल के आता है उसका नाम है Assassin's Creed 4 Black Flag Assassin's Creed 4 Black Flag भी आपका एक एक आक्शिन एडवेंशर वीडियो गेम है जिसे developed and published किया गया Ubisoft के द्वारा और साथी साथ इस गेम को रिलीज किया गया था 29th October 2013 और सभी प्रैटपॉर्म के लिए आप इसे PlayStation 3 Xbox और आपके PC के लिए भी खेल सकते हो साथी साथ इस गेम के बारे में थोड़ा में explain कर देना चाहता हूँ दोस्तो एक स्टोरी लाइन mission game मिलता है यहां पर आपको missions complete करना रहते हैं साथी साथ यहां का जो map है वह totally open world है आप map को पूरा explore कर सकते हो साथी साथ यहां पर आपको अलग अलग type के map है दोस्तो पूरा open world based है इस ग्राफिक्स है गेम का वह काफी OPA इस गेम के जो system requirement है वह यहां पर में reveal कर देना चाहता हूँ इस गेम के minimum system requirement है वह यहां पर में reveal कर देना चाहता हूँ RAM की बात करे तो minimum 4GB होना चाहिए Graphic cards की बात करे तो minimum 512 minutes है और दस तो processor की बात करे इस गेम को खेलने के लिए तो इस गेम को भी अगर आपको install करना है तो भाई कूद फान के जल्दी से मेरे website पे जाओ और इस गेम को install कर लो तो इस बढ़ते हैं हमारे आखरी गेम के उपर जो हमारा number 10th game है तो वेल गे जो हमारा 10th game है उसका नाम है Need for Speed Rivals बिसिकली इस गेम को release किया गया था 15th November 2013 बिसिकली यह आपके सभी platform के लिए प्लेशेशन 4 Xbox और आपके PC के लिए साथी साथ में इस गेम के बारे में तो और बता देना चाहता हूँ इस गेम में आपको totally racing करना रहता है यहाँ पर missions complete करना रहता है जैसी इस गेम को में बता दू इस गेम को जो map है वो totally आपको open world का view देता है ठिलाने के लिए आपके PCI laptop पे कितना system requirement होना चाहिए वो यहाँ पर में बता देना चाहता हूँ RAM की बात करे तो minimum 4GB होना चाहिए graphic cards की बात करे तो minimum इस गेम को भी आकर आपको खेलना है या install करना है तो बाई कूत फान के मेरे website पर जाओ एंड इस गेम को install कर लो तो वैल गाईस बस यही कुछ 10 गेम थे आपके 4GB RAM वाले PC के लिए प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कि इन टॉप 10 गेम में से आपका अब इखान कर वाले इस गेम आप कौन सा गेम आवी डॉलेट करने वाले हो तो और आज की वीडियो बस इतना ही था I hope दूस्तों कि ये वीडियो पसने है वीडियो पसने है वीडियो को like करो शेर को and subscribe करो अपने friends के शार करो जो जिनके पास 4GB RAM वाला PC है और वो गेम्स खेल नहीं पा रहे हैं भाई उनको बताओ कि भाई तुम ये गेम्स खेल सकते हो तब तक के लिए मैं मिलता हूँ एक और वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखना और पडिवारा ख्याल रखना साथी साथ अपनी गल्फरिंड रख्याल रखना तब तक लिए जै हिन जै भाई